Hello and hi YouTube family. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि ABS के दो जर्सी बुल के बारे में, एक तो Supreme जो बहुत ही बढ़िया जर्सी बुल है और दूसरा जो मैक्सवेल उसके बारे में। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखना और प्लीज़ चैनल को जो सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स वीडियो भी स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है ABS का Supreme bull, जो इसकी आइडिया है वो two nine J E four zero three eight और जिसका कोड है वो C H I J Y Jersey four zero three eight और जो इसका आपको फादर का नेम बता दूँ वो है एमरियस। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया जर्सी बुल है। तो आगे इसके जो मिल्क रिकॉर्ड के बारे में बात करते हैं तो इसकी जो डॉटर का एवरेज मिल्क रहा है वो है आठ हज़ार नौ सौ तिरपन की हम लगा लें कि नौ हज़ार के लमसम इसका मिल्क रिकॉर्ड है डॉक्टर का। तो और इसका जो फैट रेट है वो फाइव पॉइंट सेवन है। तो फैट रेट में भी बहुत ही बढ़िया जो बुल है। और जो पर जो फैट रेट किलोग्राम में है वो four hundred thirty nine kilogram है और प्रोटीन थ्री पॉइंट टू है इसका। और जो इसकी जो पेरेंट्स का एवरेज यील्ड है जो Supreme bull के, वो सात हज़ार तीन सौ बानवे किलोग्राम है, seven thousand three hundred ninety two kilogram. और इसकी जो डैम यील्ड है, जो मदर का मिल्क है, वो फाइव थाउजेंड इकतालीस किलोग्राम है। और जिसका फादर का जो मिल्क रिकॉर्ड है वो nine thousand seven hundred forty two kilogram, नौ हज़ार सात सौ बयालीस। तो बहुत ही बढ़िया जो इसके मदर फादर का रिकॉर्ड है और एवरेज भी आपने देख लिया है और बहुत ही जो जो डॉटर का एवरेज है वो भी आपने देखा। तो बहुत ही शानदार और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का बुल है ये जर्सी बुल। तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं मैक्सवेल बुल के बारे में। तो इसकी आईडी है two nine J E three nine eight two और इसका कोड है सी एच आई मैक्सवेल। और जो फादर है इसका वो है टाइसन हॉलैंड का है जो। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया बुल है ये भी। इसके बारे में जिसका मिल्क रिकॉर्ड अभी आपको बताते हैं। तो फ्रेंड्स जो इसका फैट रेट है वो है फाइव पॉइंट टू। तो फैट में दोनों ही बुल जो बहुत ही बढ़िया हैं। और इसकी जो फैट किलोग्राम में बात करें वो है three hundred thirty five kilogram. और इसका जो प्रोटीन है वो थ्री पॉइंट फोर है परसेंट में। और इसका जो पेरेंट्स का एवरेज यील्ड है वो छः हज़ार छः सौ इकतालीस ग्राम किलोग्राम है, six thousand six hundred forty one kilogram. और इसकी जो मदर का डैम यील्ड है वो है चौंसठ सौ सैंतीस किलोग्राम, छः six thousand four hundred thirty seven kilogram. और इसका जो फादर है उसका जो डैम यील्ड है वो Six thousand eight hundred forty five kilogram, अड़सठ सौ पैंतालीस किलोग्राम जो पर लैक्टेशन का मिल्क रिकॉर्ड है इसकी मदर का, जो इसका जो फादर है उसकी मदर का। तो ये भी मैक्सवेल बुल बहुत ही बढ़िया है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इसी तरह की आपको वीडियो जो हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो मेरे हिसाब से अगर जाने तो इन दोनों बुल में से जो Supreme बुल है वो बेस्ट है। तो आप, वो आपकी मर्ज़ी है कि आपको कौन सा बुल का सीमा लगवाना है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आज के लिए बस इतना ही। Okay tata bye bye friends.